दोस्तों, घर और किचन के काम जो हर गृहिणी के लिए एक बड़ा ही ड्यूटी से भी ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि गृहिणी जो है दिन भर काम करती हैं, उन्हें संडे को भी छुट्टी नहीं मिलता। फिर भी लोग कहते हैं कि घर में रहते हो क्या करते हो। दोस्तों, कुछ ऐसे tips एंड ट्रिक्स लाई हूँ जो कि हर हाउस वाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो अंत तक जरूर देखिए फ्रेंड, चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त प्रियंका। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज की पहली tips. जब भी हम लोग दाल बनाते हैं ना कुकर में, तो क्या करते हैं हम लोग दाल धो लिए, इस तरीके से पानी डाल दिया, इसमें नमक और हल्दी डाल के जो है हम लोग इसे चढ़ा देते हैं। बट क्या आप जानते हैं दोस्तों, पहले के ज़माने में लोग दाल कैसे पकाते थे? ये देखिए दाल जो है हमारा इस तरीके से गर्म हो रहा। अब जैसे ही खौलने लगता है ना दोस्तों, इस एक से एक झाग सी बनती है। ये झाग जो है ना बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है कि लाइफ में ध्यान ही नहीं देते इस बात पे कि जो है हम लोग क्या फास्ट एंड फास्ट दुनिया में जो है अपने ही शरीर को अपने ही हाथों नुकसान करें। ये जो दाल खौलने के बाद ये जो इस तरीके से झाग निकलते हैं ना, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है। ये हमारे शरीर के यूरिक एसिड को बढ़ा देता है, धीरे धीरे जो हमारे शरीर के लिए पॉइजन का काम करता है। दोस्तों आप क्या कीजिए, जब भी दाल बनाते हैं ना तो इस तरीके से सिर्फ पानी डालिए और इसे जो है खौलने तक का इंतज़ार कीजिए इसे खुले में। जब ये पूरा तरीके से खौल जाएगा ना दोस्तों, तो इसमें देखिएगा बहुत ही ज़्यादा झाग बनेगी। तो चलिए थोड़ा सा और मैं वेट कर ली ताकि अच्छे से ये झाग बन जाए। देखिए जैसे ही ये पूरा खौल जाता है ना, इसके झाग जो है ना अपने आप जो है सारे ऊपर आने लगते हैं। इस तरीके से झाग जो है हमें काट के हटा देना चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब जो है हमारा दाल जो है बिल्कुल सेफ है, खाने लायक है। तो हमारी अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से जब भी हम लोग नए बॉटल खरीदते हैं ना, इस तरीके से पानी बॉटल हो गया या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें कि हमें क्या मिलता है, कुछ इस तरीके से एक पुड़िया रहती है ना, ये देखिए कुछ इस तरीके से। दोस्तों ये क्या रहता है, सिलिका रहता है जेल, जो कि हमारे चीज़ों को अच्छे से फ्रेश रखता है, बिल्कुल भी उसमें स्मेल नहीं रहने देता। इसलिए हमें बॉटल में करके मिलती है ताकि बॉटल जो बंद बंद ख़राब ना हो। जब हम लोग बॉटल यूज करने लगते हैं तब ये जो है ना हमें एक्स्ट्रा ऐसे ही फालतू समझ में आता है, ऐसे ही लोग कचरे में फेंक देते हैं। बट इसको फेंकने के बजाय आप क्या कीजिए दोस्तों, दोस्तों आप क्या कीजिए, जो भी आपके पास जूते चप्पल रहते हैं ना हमारे घर में एक्स्ट्रा, जो कि हम लोग डेली नहीं पहनते, उस तरीके से डब्बे में बंद करके रखते हैं, आप उसको इस इस तरीके से डाल दीजिए। तो ये हमारे दो दो काम आएंगे। ये तो हमारे जूते चप्पल को भी फ्रेश रखेंगे और हमें फेंकना भी नहीं पड़ेगा। इस तरीके से हमारे जूते चप्पल में कभी भी स्मेल नहीं आएगी। ये जो पुड़िया होती है ना, हमें जूते चप्पल खरीदने से भी मिलती है, तो आप उसे फेंकने के बजाय उसी को सेफ रखने में यूज कर सकते हैं। तो कैसा लगा ये आइडिया आप लोग ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ tips एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। दोस्तों हमारी अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से बॉटल होते हैं ना, कांच के, सिरामिक के या कांच के, क्या होता है हम लोग ये इस तरीके से बॉटल में ना अचार वगैरह रखते हैं। अचार वगैरह रखने से क्या होता है कि इसमें बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग से स्मेल रह जाती है। आप कितना भी इसे धो लीजिए, सुखा लीजिए ना, फिर भी जो इसमें अचार की स्मेल आती है। अगर आप दूसरे अचार फिर से रखोगे ना तो उसकी भी स्मेल जो है इसमें आ जाएगी। और ये जब जैम के बॉटल होते हैं ना, इसमें भी जैम की खुशबू हमेशा बनी रहती है, आप कितना भी इसे धो लीजिए। दोस्तों इसे कैसे ख़त्म करें जिससे कि हम दूसरे सामान रखेंगे तो इसमें जो है इसकी गंध ना जाए। इसके लिए बहुत छोटा सा ट्रिक है, बहुत ही यूजफुल है, आप करेंगे बहुत ही आराम से चला जाएगा। दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने गैस ऑन कर दिया। अब इस पर मैं एक तवा चढ़ा दूँगी। अब तवा जो है थोड़ी देर में गर्म हो जाएगी। गर्म होने के बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से जो हमारे बॉटल हैं कांच के हों या सेरामिक के, इस तरीके से जो गर्म तवे पर हमें इस तरीके से रख देना। अब इसमें जो भी अचार की स्मेल वगैरह होगी ना दोस्तों, बड़े आराम से निकल जाती है। जैम के जो बॉटल होते हैं ना, इसमें जो कितना भी आप धो लेंगे ना इसकी स्मेल नहीं जाती है। लेकिन आप इस तरीके से आप गरम गरम तवे पे रख देंगे ना तो इसकी स्मेल देखिएगा मिनटों में चला जाएगा। आप कितना भी धोने के बाद नहीं जा रहा था ना, जो कि कैसे आराम से चुटकियों में चला जाएगा। आजमा के देखिएगा ज़रूर। इसमें आप दूसरे चीज़ें आप रखेंगे तो बिल्कुल भी इसका स्मेल दूसरों में नहीं जाएगी, क्योंकि इसकी स्मेल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तो ये तरीका आप Roti बनाने के बाद जो गैस तवा गर्म रहता है ना, उस उस टाइम भी कर सकते हो और बड़े ही आराम से सारे स्मेल गायब हो जाएंगे। तो कैसा लगा ये ट्रिक आप लोग जरूर बताइएगा। आशा करती हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आया होगा। अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन भी कर लीजिएगा। दोस्तों इसी तरीके से अगर आप चाय डेली डेली चाय पीते हैं ना, और चाय की भी स्मेल रह जाती है, कॉफ़ी पीने जा रहे हैं चाय की स्मेल आ रही है, तो आप अपने कांच के जो क, ये कप होते हैं ना, आप इसे भी इस तरीके से थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, इसकी भी स्मेल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी और बहुत ही अच्छे से ये आपको स्मेल फ्री हो जाएगा। तो आशा करती हूँ ट्रिक आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो हमारी अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है इन, इन बर्तनों से रिलेटेड। आप लोग को इस बर्तन को देखकर कुछ समझ आया कि मैं क्या टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ? नहीं आया ना तो चलिए मैं बताती हूँ। दोस्तों जब भी हम लोग बाज़ार से बर्तन खरीदते हैं ना, एक बात का ध्यान जब भी रख ज़रूर रखिएगा, जैसे कि इस तरीके से प्लेट खरीद रहे हों या फिर इस तरीके से गिलास खरीद रहे हो ना, तो एक बात का हम लोग एक तो लेते नहीं है, कप जब भी लेते हैं पाँच छः चार की तरह पेयर जोड़े में ही लेते हैं, ताकि जो एक सेट का हमारे पास बर्तन हो। तो इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा फ्रेंड्स। इस तरीके के जो डिज़ाइन होते हैं ना, आप वहाँ पे डिज़ाइन का ध्यान ज़रूर रखिएगा। इस तरह के जो डिज़ाइन होते हैं ना, अब देखिए इसे अगर घर में ऑर्गेनाइज करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा जगह लेती है, क्योंकि ये एक दूसरे में बहुत ही दूर दूर तक टच नहीं रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा जगह लगी। अगर आप इस तरीके से चार चार गिलास रखते हो तो ये जो है ना बहुत ही ज़्यादा ऊंचा स्पेस ले लेगा और आपके जो है जगह कम पड़ सकते हैं बाथरूम में, किचन में। ये जो गिलास है देखिए प्लेन वाले होते हैं ना, ये देखिए अगर आप ये छः भी रख देंगे, आठ दस भी रख देंगे ना, तो बहुत ही कम जगह लेती है, आप बड़े आराम से ये एक दोनों में सेट हो जाती है। तो इस बात का ध्यान रखिए से ना आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अब ये गिलास भी देखिए पूरी अंदर तक नहीं जाती है, लेकिन कुछ हद तक जाती है। जैसे कि इस तरीके से कटोरी और प्लेट में भी आप देखते होंगे कि कुछ बर्तन जो इसी के जैसे होते हैं कि एक दूसरे में अटकते नहीं अच्छे से, और उसकी वजह से हमें जगह ज़्यादा लगती है हमें किचन को ऑर्गेनाइज करने में। तो ध्यान इस बात का ही रखना है कि देखिए इस तरीके से लेंगे तो आपको भी फ़ायदा होगा और आपके किचन भी ऑर्गेनाइज रहेंगे, जगह भी कम लगेगा।
तो आई होप कि tips एंड ट्रिक्स आपको पसंद आया होगा। तो हमारी अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से, जब भी हम लोग इस तरीके से जो है भारी भरकम साड़ियाँ पहनते हैं ना, हैवी वाले वर्क वाले, तो देखते होंगे इसके जो बॉर्डर होते हैं ना काफ़ी ज़्यादा भारी होते हैं, इसकी वजह से हमारी साड़ियाँ जो सुंदर होती है। पर दोस्तों होता क्या है, जब भी हम लोग इसे पहनने जाते हैं ना, इसमें एक दिक्कत आती है कि इसके जो मोटे मोटे जो होते हैं ना ये बॉर्डर, इसी की वजह से हमें परेशानी होती है। दोस्तों जब हम लोग पिनअप करने जाते हैं ना तो क्या होता है ना, इसके जो मोटे मोटे बॉर्डर होने की वजह से इसमें पिन जो है अच्छे से घुसती नहीं है। कभी कभी तो क्या होगा कि इसकी जो नुकी है ना वो इस तरीके टेढ़े हो जाएंगे या फिर फट जाते हैं, या फिर ये जो सेफ्टीपिन है वही टेढ़ा हो जाता है। कुछ इस तरीके से देखिए जल्दी घुसती ही नहीं है और हमें बड़ी ही ज़्यादा दिक्कत होती है। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जब भी आप इस तरीके से भारी भरकम Sari पहन रहे हो तो आप फटाफट से एक tips कर लीजिए। देखिए यहाँ पे आपको क्या कहना, एक साबुन ले लेना, ठीक है। अब साबुन के ऊपर ना इस तरीके से जो है अपने आ, सेफ्टीपिन को इस तरीके से थोड़ा सा इसमें इसे घुसाइए और निकालिए, एक दो बार करेंगे। अब जो सेफ्टीपिन है ना बहुत ही अच्छे से स्लिपरी हो गया है। अब आप कितना भी मोटे करके आप इसमें घुसाएंगे ना, देखिए मैं तीन चार लेयर कर ले रही हूँ, बड़े ही आराम से जो है फटाफट से जो है स्लिपरी होने की वजह से बहुत ही आराम से ये घुस जाएगी और आपको ज़्यादा परेशानी भी होगी नहीं, आपके साड़ियाँ भी नहीं फटेगी और ना ही ये टेढ़े होते हैं। तो कैसा लगा ये tips एंड ट्रिक्स आप लोग जरूर बताइए। आशा करती हूँ ट्रिक आप लोग को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो जब भी आपके मोटे बॉर्डर में नहीं डल रहा है ना, तो ये ट्रिक फटाफट से आजमा लीजिए, आपका काम हो जाएगा। फ्रेंड वीडियो का आज यहीं पे एंड करते हैं। आज की कौन सी tips एंड ट्रिक्स आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन करके ज़रूर जाइएगा, हमारे चैनल पर आपको ऐसी tips एंड ट्रिक्स मिलती रहेगी और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.